आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि विदेश का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है और साथ में कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले विदेश का अर्थ समझते हैं। विदेश का अर्थ होता है अन्य देश या परदेश, यानी कि जो दूसरों का देश हो या जहाँ पर आपका जन्म हुआ है उससे कोई दूसरा देश हो जहाँ के आप नागरिक हैं तो उसको विदेश कहा जाता है। तो विदेश का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा स्वदेश, और स्वदेश का अर्थ होता है अपना देश या मातृभूमि। तो आइए अब हम विदेश और स्वदेश को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि उसने विदेश यात्रा की योजना बनाई, तो इसका उल्टा आप कह सकते हैं उसने स्वदेश में छुट्टियां बिताने का निर्णय लिया। या फिर आप कह सकते हैं विदेश में उसने शिक्षा पूरी की, तो इसका उल्टा आप कह सकते हैं स्वदेश में उसने शिक्षा पूरी की, यानी अपने ही देश में उसने शिक्षा पूरी की।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।